नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news। उत्तर प्रदेश में जहां एक तरफ एनकाउंटर की घटनाएं, जहां समाजवादी पार्टी के जरिए भारतीय जनता पार्टी पर आरोप लगाने के लिए मुद्दा बन जाती हैं, तो वहीं ये एक बड़ा कारण उत्तर प्रदेश के उपचुनावों में भी देखने को मिल रहा है। कहा जा रहा है कि उत्तर प्रदेश की 10 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने जा रहे हैं और यही घटना उपचुनावों में किसी पार्टी को जीत की कगार तक पहुंचाएगा, तो यही घटना किसी पार्टी को हार की कगार पर ले जाएगा। और यही मुद्दा है कि कभी यादव के नाम पर वोट बैंक बटोरते हुए नजर आते हैं akhilesh yadav, तो कभी ठाकुरों के एनकाउंटर पर भी सवाल खड़े करते हुए योगी आदित्यनाथ को घेरते हुए नजर आते हैं। अब ये पूरा मामला तो उठा, लेकिन अब इस पूरे मामले के तहत उपचुनावों को लेकर देखा जा रहा है। उपचुनाव में जहां एक तरफ समाजवादी पार्टी जीत का दावा करती है, वहीं दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी जीत ना पाए, ये कहीं ना कहीं बड़ा कदम उठाती हुई भारतीय जनता पार्टी नजर आ रही है। इसका सबसे बड़ा कारण है कि इस बार, अ, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav ने मिल्कीपुर विधानसभा सीट, जो फैजाबाद लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आती है, वो मिल्कीपुर विधानसभा सीट पर अवधेश प्रसाद के बेटे अजीत प्रसाद को चुनावी मैदान में उतारा गया, लेकिन अजीत प्रसाद पर गंभीर आरोप लगे, अपहरण के, रंगदारी के, फिरौती के, ये तमाम आरोप लगते हुए नजर आए और इस आधार पर एफआईआर भी दर्ज हुई। ये कहा जा रहा है कि अजीत प्रसाद कहीं ना कहीं गिरफ्तार हो सकते हैं, यानी कि मिल्कीपुर सीट पर भी समाजवादी पार्टी फिलहाल तो फंस चुकी है। लेकिन दूसरी सीट है करहल विधानसभा सीट। करहल विधानसभा सीट पर नाम तय नहीं है, लेकिन तेज प्रताप यादव का नाम सुर्खियों में था। अब इस आधार पर यह भी कहा जा रहा है कि समाजवादी पार्टी इंतजार कर रही है कि भारतीय जनता पार्टी आखिरकार किसे मैदान में उतारती है। वहीं भारतीय जनता पार्टी में मौजूद एक नेत्री एक बड़ा पद ग्रहण करती हुई नजर आई, लेकिन नाराजगी जग जाहिर हो जाती है, वो है aparna yadav। aparna yadav जो भारतीय जनता पार्टी का हिस्सा है, उत्तर प्रदेश महिला आयोग की उपाध्यक्ष बनाई गई हैं। नाराजगी इसका दर बढ़ी, shivpalyadav से मुलाकात हुई, योगी आदित्यनाथ से मुलाकात हुई, मुलाकातों के बाद पद को ग्रहण करती हुई तो नजर आई, लेकिन इस बीच में कई संकेत दिए जा रहे हैं कि समाजवादी पार्टी एक बड़ा ऑफर उपचुनावों के बीच में दे सकती है। और अगर aparna yadav की नाराजगी है और aparna yadav अंदर खाने में कुछ ना कुछ गुल खिलाती हुई नजर आ रही हैं, तो ये बड़ा कदम भी उठा सकती हैं कि भारतीय जनता पार्टी से बगावत भी कर जाए। अब इस पूरे मुद्दे पर aparna yadav एक बड़ा महत्वपूर्ण कदम उठा सकती है, इस बात को लेकर संकेत दिए जा रहे हैं। अब aparna yadav का क्या फैसला होगा? वहीं दूसरी तरफ akhilesh yadav करहल विधानसभा सीट पर किसे उतारते हैं? क्या मिल्कीपुर विधानसभा सीट से नाम बदलना पड़ेगा? क्या कुछ होगा? क्या समाजवादी पार्टी उपचुनावों से पहले फंस चुकी है? इस पूरे मुद्दे को लेकर आपकी राय क्या है? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।